हेलो फ्रेंड्स, वैसे तो बहुत से मेथड होते हैं एक सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफ़र करने के लिए, वायर के थ्रू, लाइट के थ्रू या फिर रेडियो फ्रिक्वेंसी के थ्रू। लेकिन गाइस आज बात करते हैं एक लाइट के थ्रू, यानी कि laser लाइट के थ्रू हम एक सिग्नल को दूसरे जगह कैसे शेयर कर सकते हैं, यानी कि सेंड कर सकते हैं, वो भी साथ के साथ। गाइस अभी जो आप देख रहे हैं ये एक microphone डिवाइस है, यानी कि जो भी आप यहाँ पर स्पीक करोगे इसके पास, वो स्पीक कोई साउंड भी हो सकता है या फिर आपकी खुद की वॉइस भी हो सकती है। वो वॉइस एक जगह से दूसरी जगह पहुँच जाएगी। यहाँ पर ये जो सोलर प्लेट आप देख रहे हैं, ये सोलर प्लेट एक्चुअल में एक amplifier से कनेक्टेड है। जैसे ही सोलर प्लेट पे ये लाइट यानी कि हमारी वॉइस फ्रिक्वेंसी जाती है, वो वॉइस फ्रिक्वेंसी जो सोलर प्लेट है उसे रिसीव करती है, देन उसे उसे कन्वर्ट करती है एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में, यानी कि एक छोटे ऑडियो सिग्नल के रूप में। देन ये जो amplifier आप देख रहे हैं, ये amplifier आप रिसीवर भी बोल सकते हैं, ये उस सिग्नल को कन्वर्ट करता है एक बड़े सिग्नल के रूप में, जिससे कि आप इस स्पीकर पे उसी वॉइस को सुन सकते हैं उसी टाइम। तो इस सिग्नल को सेंड करते हैं, तो इसके लिए हमें 5 वोल्ट चाहिए। इसे ऑपरेट करने के लिए आप 3.7 वोल्ट भी दे सकते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने 9 वोल्ट ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ है। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो अभी जो देख रहे हैं आप इसके अंदर 5 वोल्ट आ रहे हैं, तो 5 वोल्ट कनेक्ट कर देते हैं। नेगेटिव में नेगेटिव और पॉजिटिव में पॉजिटिव आपको कनेक्ट करना है। इसका सर्किट डायग्राम किस प्रकार से आप घर पर आसानी से इसे बना सकते हैं ये भी देखने वाले हैं। तो अभी जो देख रहे हैं आप ये हमारा ऑपरेट हो चुका है, लेकिन गाइस अभी वॉइस नहीं आएगी। वॉइस आएगी जब भी ये laser बीम इस सोलर के संपर्क में आएगी, यानी कि कॉन्टैक्ट में आएगी। अभी ये आउट है तो इसे संपर्क में लाने की कोशिश करते हैं, देन इस पर स्पीक करने की कोशिश करते हैं। तो इसे सेट करते हैं। अभी मोसफेट पे आ रही है, अभी प्लेट के थ्रू इसे लाते हैं। तो इसकी डायरेक्शन को सेट करने के लिए यहाँ पर ये रख देते हैं, ताकि जो भी लाइट हो, जो भी लाइट हो वो सीधी कांटेक्ट में सोलर के। हेलो हेलो हेलो, तो देख रहे हैं किस प्रकार से काम कर रहा है यह प्रोजेक्ट। इस, इस प्रोजेक्ट को घर पर ही आप तैयार कर सकते हैं इस सर्किट डायग्राम के साथ। Thank you for watching, please subscribe my channel.